आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, the question is the total of present age of P, Q and R is 90 years. 10 years back their age ratio was 1 is to 2 is to 3. What is the present age of Q? तो यहाँ पे सबसे पहले तो 10 years back की बात की जाए तो यहाँ पे P, Q और R का जो एज है का रेशियो है वो था 1 is to two is to three. तो यहाँ से लिख सकते हैं कि age of P 10 years back या अगो कितना है के ईयर्स। इसी तरीके से age of Q 10 years ago ये कितना है टू के ईयर्स है। उसके बाद age of R 10 years ago ये कितना है थ्री के ईयर्स है और के यहाँ पे क्या है कॉमन फैक्टर है। ठीक है, तो ये 10 ईयर्स पहले की कहानी। अब हमें ये जानना हो प्रेजेंट एज ऑफ P, तो ये हमें कैसे पता चलेगा, जो 10 इयर्स पहले थी उसकी एज के, इसमें हम 10 इयर्स ऐड कर देंगे तो हमें प्रेजेंट एज पता चल जाएगी। इसी तरीके से प्रेजेंट एज ऑफ Q, इसमें भी जो 10 इयर्स पहले थी टू के, उसमें हम 10 इयर्स ऐड कर देंगे तो प्रेजेंट एज पता चल जाएगी। इसी तरीके से present age of R is equal to ये हो जाएगा थ्री के प्लस टेन ईयर्स। ठीक है, तो इनका जो सम दे रखा है प्रेजेंट एज का P Q R का, वो कितना दे रखा है नाइन्टी ईयर्स दे रखा है। तो यहाँ से अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन ये हो जाएगा k plus ten plus two k plus ten plus three k plus ten is equal to ninety. तो यहाँ से ये हो जाएगा six k plus thirty is equal to ninety. तो यहाँ से six k is equal to ninety minus thirty, तो यहाँ से six k is equal to sixty. यहाँ से इसको सॉल्व किया तो k की वैल्यू आ जाएगी sixty upon six which is equal to ten. और हमें फाइंड आउट क्या करना है प्रेजेंट एज ऑफ Q। तो therefore present age of Q is equal to किसके इक्वल था, टू के प्लस टेन ईयर्स के इक्वल था। तो यहाँ पे k की वैल्यू पुट कर देंगे two into ten plus ten, तो ये कितना हो जाएगा twenty plus ten which is equal to thirty years. तो प्रेजेंट एज ऑफ Q आ रहा है थर्टी ईयर्स, जो कि ऑप्शन टू है। Option two thirty years correct answer है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।